बीजेपि दिल्ली की प्रवक्ता निगहत अब्बास ने एक वीडियो ट्वीट किया और लिखा किये श्रीनगर में आतंगवादी को लाइव गिरफतार किये जाने की घटना है सहारा समय टीवी के एंकर रमेश अवस्थी ने भी यही वीडियो शेर करते हुए यही दावा किया निगहत अब्बास ने तो अपना ट्वीट घंटे भर में ही डिलीट कर दिया लेकिन ट्विटर और फेस्बुक पर यह वीडियो खूब शेर किया जा रहा है उसके साथ यही दावा किया जा रहा है कि यह श्रीनगर में एक आतंकवादी को गिरफतार किये जाने का वीडियो है जब हमने इसके एक फ्रेम का रिवर सिमेट सर्च किया तो मालूम पड़ा कि यह ब्रजील की घचना थी 2 अगस्त 2021 को ब्रजील के कई मीडिया चैनल्स ने इस बारे में खबर दी थी इन रिपोर्ट्स में यही वीडियो देखा जा सकता है रिपोर्ट्स के मताबिक 17 साल के गलड़के को पुलिस ने संदिख्ध कारे करते हुए देख लिया था पुलिस ने उसे रुकने को कहा लेकिन वो भागने लगा कई सडकों से भागते भागते वो पुलिस की पकड में आया ये इसी घटना का वीडियो था जिसे सडक किनारे नजारा देख रहे लोगों में से किसी ने रिकॉर्ड कर लिया था ब्रजील के कई प्रमुक मीडिया आउटलेट्स ने इस घटना की जानकारी दी थी यानि ब्रजील के एक लड़के को हिरासत में लिये जाने का वीडियो श्रीनगर में आतंकवादी पकड़े जाने के दावे के साथ शेयर किया गया इसे शेयर करने वालों में न्यूज एंकर और भाजपा की प्रवक्ता भी शामिल थी झालों में एक लाजब खावे कर दो करता भाजब जाने के लाजब कर दो कर दो, इस वाज़ झालों में घाने वालों में टारों में लड़ा कर दो